नमस्कार, मैं संजीव श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का DRISHTI ias के इस यूट्यूब चैनल में। इसके पहले भी हमने आपको वीडियोस बना के दिए हैं। टीम DRISHTI ने यूपीएससी के साथ साथ कई राज्य लोक सेवा आयोग के लिए भी कई प्रकार की योजनाओं को प्रारंभ किया है। इसमें बीपीएससी अर्थात बिहार लोक सेवा आयोग के लिए भी यूट्यूब चैनल के अंतर्गत कुछ ऐसे स्कीम या फिर ऐसी योजनाएं प्रारंभ की गई जिसमें विद्यार्थियों को सिलेबस के मूल्यांकन के साथ साथ जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आए हैं पीटी या मुख्य परीक्षा के, उनका विश्लेषण कर हम विद्यार्थियों तक उन तकनीक को संप्रेषित कर या पहुंचाना चाहते हैं ताकि वो अपने ऊर्जा और दक्षता को और बेहतर गुणवत्ता से युक्त बना सकें। इस संदर्भ में टीम DRISHTI ने बिहार लोक सेवा आयोग की तैयारी करने वाले उन परीक्षार्थियों के लिए जो किसी कारण से DRISHTI के सेंटर पर आकर क्लासेस अटेंड नहीं कर पाते, परंतु अति दक्षता, ऊर्जा और गहनता के साथ, प्रतिबद्धता के साथ वो जुड़े हुए हैं, लगे हुए हैं, निसंदेह उनके चयन में भी एक रणनीतिक समर्थन, सपोर्ट DRISHTI के द्वारा मिलना चाहिए। इसीलिए DRISHTI ने इस प्रकार के योजनाओं को क्रियान्वित किया है। मैं संजीव श्रीवास्तव भूगोल और पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी के लिए आपको विश्लेषित करके आप तक उन तथ्यों को, विश्लेषणों को पहुंचाऊंगा। इसके पहले के वीडियो में बीपीएससी के सिलेबस का एक सारगर्भित मूल्यांकन भूगोल और पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी के लिए मैंने किया था। विशेष तौर पे जो प्रादेशिक नियोजन और विकास की प्रक्रियाएं हैं मुख्य परीक्षा से, उसको भी मैंने समझाते हुए समझा बताया था। इसके अलावा छियासठवीं जो बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा हुई थी, जो छियासठवीं जो बीपीएससी की परीक्षा हुई थी वो दो बार हुई थी। पुनः परीक्षा हुई उसके बाद, तो जो पहले वाला खंड था उसके अंतर्गत जो सारे वीडियोस थे आप तक पहुंच चुके हैं, तीन खंडों में बांट करके, अर्थात पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री के अंतर्गत आप तक प्रस्तुत किया गया था। जो पुनः परीक्षा हुई थी छियासठवीं बीपीएससी की ही, उसके विश्लेषण की प्रक्रिया में जो इसके पहले का पार्ट वन वीडियो था वह भी आप तक पहुंच चुका है। ये उसी का पार्ट टू है, अर्थात ग्यारह से लेकर के बीस तक को हम पार्ट टू में देखेंगे और फिर इक्कीस से लेकर के बत्तीस तक को हम पार्ट थ्री में देखेंगे। तो चलते हैं प्रश्नों को देखने, खासकर जो पुनः परीक्षा हुआ था छियासठवीं बीपीएससी का, उसके भूगोल के प्रश्न सरल तो कभी नहीं कह सकते। मैं यहाँ तक कह रहा हूँ कि यूपीएससी के परीक्षार्थियों के भी जो कहावत है कि दांत खट्टे हो जाएंगे, दांत खट्टे करने वाले प्रश्न थे, अर्थात बहुत ज़्यादा डीप रूटेड प्रश्न, और वो बिहार से नहीं, यदि हिमाचल प्रदेश से भी किसी जनजाति को पूछा गया, नदी को पूछा गया, तो काफ़ी डेप्थ में था। प्रश्न आ रहा है सामने, आप खुद देखिएगा। तो चलते हैं और थोड़ा उसका विश्लेषण करते हैं ताकि परीक्षार्थी उन प्रश्नों तक रणनीतिक रूप से भी अपने पहुंच को सुनिश्चित कर सकें, ताकि चयन में आसानी हो। चलते हैं प्रश्नों की ओर।
जो ग्यारहवां प्रश्न है, नेपाल की प्रथम बहुराष्ट्रीय पेट्रोल पाइपलाइन बिहार में कहाँ से प्रारंभ होती है? देखिए, नेपाल जो राष्ट्र है उसकी पहली ये बहुराष्ट्रीय, बहुराष्ट्रीय का मतलब जो एक राष्ट्र से अन्य राष्ट्रों को या एक से अधिक राष्ट्रों को जोड़ने वाली हो, बहुराष्ट्रीय, एक राष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय। तो ये नेपाल की पहली बहुराष्ट्रीय पेट्रोल पाइपलाइन थी जिसमें बिहार सरकार ने समझौता किया है। ठीक है, ये लगभग 69 किलोमीटर लंबा पाइपलाइन है जो बिहार के मोतिहारी से जुड़ा हुआ है। अर्थात ये नेपाल के, नेपाल से होता हुआ बिहार के मोतिहारी जिले तक ही आएगा। कुल इसकी लंबाई होगी 69 किलोमीटर। इसके निर्माण की प्रक्रिया में भारत सरकार ने काफ़ी बड़ा धनराशि खर्च किया है। इसमें कुछ अंश बिहार सरकार का भी है और कुछ बहुत थोड़ा सा अंश है नेपाल का भी। तो ओवरऑल इसका ग्यारहवें प्रश्न का जो पहला आंसर होगा वो होगा ए। थोड़ा सा आपको आगे पीछे का जो तथ्य है, विश्लेषण है, वो भी जानना चाहिए। जैसे नेपाल के भीमनगर से होता हुआ ये इधर की ओर आएगा, बिहार की ओर, और ये मोतिहारी जिले में प्रवेश करेगा। भीमनगर बेसिकली नेपाल और बिहार का बॉर्डर है। थोड़ा उसके लोकेशन को, वहाँ के एरियाज़ को भी हम देखते हुए चले तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये है मोतिहारी। अब चलते हैं अगले प्रश्न अर्थात बारहवें प्रश्न की ओर। बारहवें प्रश्न में थोड़ा सा एक डिबेट हो सकता है, थोड़ी शंका या समस्या आ सकती है, क्योंकि जो बिहार सरकार का रिपोर्ट है वो कुछ और कहता है और जो उत्तर है वो कुछ और कहता है। जैसे अधिकांश लोगों का यह मानना है कि इसका उत्तर होगा ए। मैं यहाँ पे चिन्ह लगा दे रहा हूँ, इसका उत्तर होगा ए, अर्थात सैंतालीस सौ सड़सठ मेगावाट बिहार में 2019 में बिहार राज्य में बिजली क्षमता की उपलब्धता थी। बिजली क्षमता की उपलब्धता 19 में सैंतालीस सौ सड़सठ थी, जो 20 में लगभग सत्तावन सौ बानवे है। ये भी आप ध्यान रखिएगा, 2020 में सत्तावन सौ बानवे, अर्थात उसमें पर्याप्त वृद्धि इस वर्ष में दर्ज की गई। लेकिन जो बिहार सरकार का आर्थिक सर्वेक्षण है और उसमें जो डेटा उपलब्ध है वो है पैंतालीस सौ छियासठ मेगावाट। पैंतालीस सौ छियासठ मेगावाट आप जा करके इसको सर्च कर सकते हैं। जो बिहार सरकार का आर्थिक सर्वेक्षण है उसमें डेटा है। अब समस्या यह है कि बिहार सरकार अर्थात बीपीएससी एकमात्र ऐसा लोक सेवा आयोग है जो प्रारंभिक परीक्षा में चार ऑप्शंस के बजाय पांच ऑप्शंस देता है। बाकी अगर ये यूपीएससी होता या अन्य कोई भी पीसीएस होता तो इस प्रकार की समस्याएं नहीं आती। क्यों नहीं आती? जैसे अधिकांश लोग मान के चल रहे हैं उत्तर ये होगा सैंतालीस सौ सड़सठ मेगावाट, जबकि आर्थिक सर्वेक्षण बिहार का कहता है आर्थिक सर्वेक्षण बिहार का कहता है कि ये पैंतालीस सौ छियासठ मेगावाट ही है। अर्थात आप ध्यान दीजिए तो सैंतालीस सौ सड़सठ बीस से मैच नहीं करता। अब चूंकि अगर चार ही ऑप्शन होते ए बी सी डी, तो जो निकटतम ऑप्शन था सैंतालीस सौ सड़सठ उसको आप टिक लगाते और वो सही हो जाता। लेकिन चूंकि ये बीपीएससी की परीक्षा है, इसमें एक चौथ पांचवा ऑप्शन होता है उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। एक से अधिक का तो कोई मतलब ही नहीं बनता इसमें, लेकिन उपयुक्त में से कोई नहीं तो हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, आयोग के उत्तर से थोड़ा मैं डिफर करके, चूंकि उत्तर देने का मतलब केवल जो आयोग ने जहां से भी रेडीमेड मिल जाता है, विकिपीडिया से भी उठा ले, ले रहे हैं, तो मैं थोड़ा इससे असहमत रहता हूँ। जो मौलिक स्रोत है, बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण हो सकता है, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण हो सकता है, आप उनसे डेटा को उठाइए, वही डेटा ऑथेंटिक होंगे। जैसे उद्योग के लिए जो फिक्की, जो बिहार बीएडा है, वो जो पॉलिसीज़ या जो चीज़ें डेटाज के तौर पर पब्लिश करते हैं, आप उनको मानिए। तो यदि आप बिहार सरकार के आर्थिक सर्वेक्षण चलते हैं तो उत्तर है पैंतालीस सौ छियासठ, और इसके अनुसार पांचवा ऑप्शन हो जाएगा, चूंकि सैंतालीस और सड़सठ बीस से मैच नहीं खाता है। दोनों ही मैंने बता दिया आपको। अधिकांश जगह उत्तर आपको मिलेगा ए सैंतालीस सौ सड़सठ, परंतु मैं इससे असहमत हूं क्योंकि बिहार सरकार का डेटा कहता है कि ऑप्शन होना चाहिए ई, जो है पैंतालीस सौ छियासठ मेगावाट। उसी में 2020 का भी है सत्तावन सौ बानवे, जो मैंने यहाँ पर लिख दिया। हालांकि हम लोग 21 के समापन पे हैं, तो इस प्रश्न का उत्तर मेरे हिसाब से ई होना चाहिए, अधिकांश जगह ये ए है। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग भारत के भूगोल की ओर, अर्थात अगले प्रश्न की ओर। सलीम अली चिड़िया अभयारण्य, यानी इसको पक्षी अभयारण्य कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ट्रांसलेशन की ये त्रुटियां कई बार हो जाती हैं। सलीम अली पक्षी अभयारण्य कहाँ स्थित है? Where is the Salim Ali bird sanctuary located? ये देखिए है तो गोवा में, और ये बहुत फेमस है। जो गोवा स्टेट है वहाँ पे काफ़ी फेमस है। बेसिकली मांडवी, जुआरी और रचोला नदियाँ हैं। मांडवी नदी जलप्रपात का भी निर्माण करती है, जहाँ वो पश्चिमी घाट से अरब सागर में मिलती है। लेकिन मांडवी नदी के ही तट पर, तट के निकट एक छोटा सा द्वीप है, चराओ, चराओ द्वीप। मैं थोड़ा सा इसको डिटेल में चलता हूँ। गोवा में जहाँ पर सलीम अली पक्षी अभयारण्य है, ये कहाँ पर है? तो मांडवी नदी के तट पर, मांडवी नदी के तट पर एक आइलैंड है छोटा सा, चराओ द्वीप। चराओ कई बार छराओ भी लिखते हैं, चराओ द्वीप।
इसी पर ये Salim Ali national bird sanctuary है। बेसिकली इसको स्वर कोयल या कोयल स्वर के रूप में भी जाना जाता है, कोयल स्वर। हालांकि अब इनकी संख्या काफ़ी कम हो गई है, परंतु सलीम अली जो बर्ड सेंचुरी है वहाँ पर कोयल की संख्या बहुत ज़्यादा है। और ख़ास करके आप अप्रैल और मई के महीनों में यदि जाते हैं, जो उत्तर भारत में गर्मी की ऋतु होती है, उस समय जब आप जाएंगे, या इवन बिहार में भी उस समय गर्मी की ऋतु होती है, तो कोयल कम से कम बारह बजे से लेकर के पाँच बजे शाम तक लगातार एक सुर में एक साथ कई कोयल आपको वहाँ बोलते मिलेंगी। और यही वहाँ का श्रृंगार, और इसको स्पेशली सुनने के लिए लोग जाते हैं। तो इसीलिए इस सलीम अली चिड़िया या पक्षी अभयारण्य को कोयल स्वर अभयारण्य भी कहते हैं। तो यह भी एक प्रकार का प्रश्न हो सकता है कि भारत का कौन सा बर्ड सेंचुरी कोयल स्वर के नाम से जाना जाता है, या मांडवी नदी के तटीय क्षेत्र में कौन सा बर्ड सेंचुरी है। केवल ये कि इस नाम को, चूँकि ये फेमस नाम है, आप पहले भी एक प्रश्न के तौर पे आ चुका है, इसलिए मैं बार बार स्टूडेंट्स को आगाह करता हूँ, बताता हूँ कि आप जब भी किसी कंटेंट को पढ़ें, एक तो पर्यटन का भाव रखें कि मैं वहाँ घूमने गया तो कोयल के स्वर से पूरा का पूरा वो पर्यावरण ही गुंजयमान था, और कोयल ओबियसली स्वर के रूप में कोयल से मीठा, मतलब स्वर कोकिला जो कहा जाता है लता मंगेशकर को, वो कोयल के वजह से ही, मतलब कोयल से ही उनकी तुलना की जाती है। और ख़ास करके अप्रैल और मई में जब आम का सीज़न होता है, उस समय कोयल एक सुर में, मतलब कई कोयल एक साथ वहाँ पे आपको बोलते मिलेंगी। इसलिए इसे स्वर कोयल या कोयल स्वर पक्षी अभयारण्य के रूप में भी जाना जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है रूपसी हवाई अड्डा। देखिए रूपसी हवाई अड्डा जो है, अगर आप छांटो विधि से चलेंगे तो गोवा पोर्ट ब्लेयर, अब उपयुक्त में से कोई नहीं तो नहीं कहूँगा, लेकिन गोवा गोवा और पोर्ट ब्लेयर में तो नहीं होगा, यदि हल्का भी आप आइडिया रखते हैं तो। एक डाउट हो सकता है अरुणाचल प्रदेश और दूसरा असम। वैसे है ये असम में। असम में आपने सुना होगा धुबरी, धुबरी या धुबरी, बेसिकली जो भारत का दूसरा राष्ट्रीय जलमार्ग है वो ब्रह्मपुत्रा नदी पर धुबरी से सदिया तक है। उसी में सदिया नहीं, धुबरी पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय भी अंग्रेजों ने ही वहाँ पे एक हवाई अड्डा बनाया हुआ था, उसी समय से उसका नाम है रूपसी हवाई अड्डा। बेसिकली ये मिलिट्री कंटोनमेंट एरिया में है, परंतु अभी धुबरी के अंतर्गत जैसे जो गुवाहाटी आदि का हवाई अड्डा है वो तो फेमस ही है। क्योंकि भारत सरकार एविएशन को भी बहुत तेज़ी से पॉपुलर करना चाह रही है, क्योंकि जब एविएशन पॉपुलर होगा तो आवागमन बढ़ेगा, तो एक तो मुख्य धारा से लोग जुड़ेंगे, दूसरा एविएशन कंपनियां भी लाभ में जाएंगी। कहीं ना कहीं जब तक तृतीयक सेक्टर का विकास नहीं होगा, परिवहन का बेहतर विकास नहीं होगा, तब तक ऐसा माना जाता है कि राष्ट्र का या उस प्रदेश का सर्वांगीण विकास बड़ा ही मुश्किल होगा। तो ये जो रूपसी हवाई अड्डा है ये असम के धुबरी में है, ये मिलिट्री कंटोनमेंट में है, ये बता ही दिया मैंने, मिलिट्री कंटोनमेंट में है। और खासकर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय जो हिंदेशिया या जो साउथ ईस्ट एशियन नेशन से, जैसे वियतनाम हो गया या फिर चूँकि एस सी बोस भी उधर से ही चाह रहे थे कि हम भारत पे, भारत को विजिट करें, और अंडमान निकोबार को जब आज़ाद हिंद फौज ने जीता था तो आपको पता ही होगा उसका एक नाम दिया गया था, जैसे एक नाम था शहीद, है ना। तो ओवरऑल इसी रूपसी हवाई अड्डे का प्रयोग अंग्रेजों ने द्वितीय विश्व युद्ध में काफ़ी ज़्यादा किया था, इसलिए भी थोड़ा पॉपुलर है ये। अब इसका आप जोड़िएगा तो लगभग पचहत्तरवां वर्षगांठ बना है उस सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से, तो इसीलिए पॉपुलैरिटी में था, चर्चाओं में था, जिसकी वजह से ये पूछा गया है। मुझे ऐसा लगता है करंट अप्लाइड हो गया। अब राजस्थान में स्थित खेतरी खदान, अगला प्रश्न है खेतरी खदान अर्थात Khetri mines. Khetri mines situated in Rajasthan is famous for, मुझे लगता है कि अगर विद्यार्थी ने इतिहास भी पढ़ा होगा तो इस प्रश्न का उत्तर दिया जा सकता है, क्योंकि तांबे के लिए दो क्षेत्र भारत के बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, तीसरा भी कहेंगे, हालांकि तीसरा इसलिए कहेंगे क्योंकि भारत में अभी तांबे का सबसे बड़ा उत्पादक पिछले तीन साल से लगातार मध्य प्रदेश है। लेकिन जो आमतौर पर पुस्तकों में मिलता है, झारखंड का सिंहभूम जिला, जो बिहार का विद्यार्थी बीपीएससी या बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी करता है, तो झारखंड को तो बढ़िया तैयार करना ही होता है, क्योंकि झारखंड के मिनरल से काफ़ी प्रश्न आते हैं। इस जो दूसरी बार छियासठवीं पीटी का परीक्षा हुआ, उसमें झारखंड की तुलना में अन्य राज्यों से और बहुत डीप रूटेड क्वेश्चंस पूछे गए। मैं बताता हूँ विश्लेषण करके आपको, इसलिए तैयारी, खासकर जो पीटी का तैयारी है बीपीएससी का, अब तो बहुत ज़्यादा गंभीरता से लेने की आवश्यकता है। एनीवे, तो खेतरी खदान ये खासकर इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी तांबे की सप्लाई के लिए फेमस था। ये राजस्थान के झुंझुनू जिले में अवस्थित है, जो तांबे के खनन के लिए प्रसिद्ध है, और झारखंड का सिंहभूम जिला, साथ साथ मध्य प्रदेश का महलासगंज, जो बालाघाट से लगभग नब्बे पंचानवे किलोमीटर दूर है, महलासगंज में तांबे की अभी सबसे बड़ी खान है। इसके पहले हुआ करती थी झारखंड के सिंहभूम जिले में, और इसी महलासगंज की वजह से मध्य प्रदेश में तांबे का या मध्य प्रदेश तांबे का सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है। इस पर भी एक प्रश्न इस साल इस पीटी में आया हुआ है। तो राजस्थान का खेतरी खदान या खेतरी माइंस तांबे के खनन के लिए प्रसिद्ध है, इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय से ही अभी तक बना हुआ है। इवन जो चैल्कोलिथिक अर्थात ताम्रपाषाण युगीन सभ्यताओं को आप देखिएगा तो इस झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट के आसपास उनका संकेंद्रण काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। यानी इतिहास और भूगोल को यदि आप क्लब करके मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के अंतर्गत पढ़ते हैं तो काफ़ी सहयोग मिलेगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत की प्रथम डॉल्फिन वेधशाला कहाँ बनाई गई है? ये ध्यान रखिएगा, डॉल्फिन जो खासकर बिहार में सोंस कहते हैं उसको, सोंस, अगर आप पटना से या बिहार से बिलोंग करते हैं तो आपको बढ़िया से पता होगा। और एनसीईआरटी तक में मेंशन है कि पटना से लेकर के फतुहा तक, हालांकि ये फतुहा नहीं, ये भागलपुर तक है, यानी पटना से होता हुआ आप बेगूसराय जाइए, बेगूसराय से आगे आप भागलपुर तक जाइए तो ये डॉल्फिन पाए जाते हैं। और पटना में पाए जाने वाला डॉल्फिन का एक विशेष प्रजाति है जो ब्लाइंड होता है, अर्थात उसको ब्लाइंड डॉल्फिन, अंधा डॉल्फिन कहते हैं। बिहार में स्थानीय भाषा में, चूंकि डॉल्फिन वैसे भी इंग्लिश टर्म है, बट हिंदी में भी पॉपुलर हो गया है। जैसे बिहार के लोग नर्वस को कर दिए नर्भसाना, उसका ओवरऑल टर्म जो है इंग्लिश का है, परंतु हिंदी में अंग्रेजों से ज़्यादा या अंग्रेजी ज़्यादा पॉपुलर हो गया है बिहार में। नर्भसा गए हैं क्या, जैसे आप सुनते ही होंगे। तो बिहार में डॉल्फिन को सोंस कहते हैं, जो गंगा के आसपास देखिएगा, मछुआरे भी इस बात की चर्चा करते हैं। तो जो ओवरऑल डॉल्फिन के प्रोटेक्शन का केंद्र बना है वो बिहार के भागलपुर जिले में 2020 में बनाया गया है और वो विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन सेंचुरी है। भागलपुर में, बिहार के भागलपुर में विक्रमशिला, विक्रमशिला डॉल्फिन सेंचुरी के नाम से इसको बनाया गया है। विक्रमशिला डॉल्फिन सेंचुरी या Vikramshila Ganga dolphin sanctuary, Ganga dolphin sanctuary. अब आप एक चीज़ कह सकते हैं, पूछ सकते हैं कि ये भागलपुर में ही क्यों बनाया गया? क्योंकि भागलपुर के आसपास देखेंगे गंगा में जल का प्रवाह फिर से बहुत बढ़ जाता है। भागलपुर के पहले देखेंगे गंगा में, यानी पटना, फतुहा, बेगूसराय तक जब तक बूढ़ी गंडक गंगा में नहीं मिलती, बेगूसराय के पास ही बूढ़ी गंडक गंगा में मिलती है, बागमती उसकी सहायिका है। तो जब तक बूढ़ी गंडक गंगा में नहीं मिलती तब तक गंगा में जल बहुत कम है। और इसलिए अगर यहाँ पर इस प्रकार की किसी परियोजना का, अर्थात विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन सेंचुरी या किसी नाम से हम शुरू करते हैं, तो ये प्रयोजन थोड़ा सफलता कम प्राप्त कर पाता। परंतु एक तो बूढ़ी गंडक मिलती है, इसके बाद फतुहा के पास पुनपुन नदी मिलती है दक्षिण से, तो फतुहा से गंगा में जल में प्रवाह बढ़ना शुरू हो जाता है। और खासकर भागलपुर के पास देखेंगे तो गंगा ने कई छोटे छोटे आइलैंड्स बनाए हैं। पिरपैती, जो खासकर भागलपुर एरियाज में कई स्टूडेंट्स वहाँ पोस्टेड भी हैं, पिक्स भी भेजते रहते हैं वो। तो भागलपुर में एक संभाग है पिरपैती। पिरपैती संभाग के पास गंगा की एक उपशाखा निकली है और उसके बीच में उसका आइलैंड है। वहाँ पे थोड़ा बहुत वेटलैंड्स का भी निर्माण हुआ है, परंतु वो वेटलैंड बहुत हाईलाइटेड नहीं है। तो वहाँ पे जल प्रवाह ज़्यादा होने की वजह से गंगा मियोंडरिंग भी वहाँ बहुत ज़्यादा करती है भागलपुर में, इसलिए विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन सेंचुरी का निर्माण भागलपुर जिले में ही किया गया है, भागलपुर को इसके लिए चुना गया। ठीक है, तो भारत की प्रथम डॉल्फिन वेधशाला बिहार में भागलपुर में बनाई गई है। इसका आंसर हो जाएगा बिहार। अगला प्रश्न है, चंद्रभागा नदियां किस क्षेत्र में बहती हैं? ये बहुत टफ क्वेश्चन है, चंद्रभागा नदियां किस क्षेत्र में बहती हैं। देखिए आंसर क्वेश्चन आने के बाद निकालना बहुत आसान होता है। वैसे इसका आंसर है लाहुल, लाहुल क्षेत्र में। मैं बताता हूँ डिटेल में इसको। ये लाहौल लिखा हुआ है, लाहुल होना चाहिए, बट प्रोनाउंसिएशन का रामायण तो हो गया रामायण। अब अब देखिए बेसिकली जिला का नाम है लाहुल स्पीति, जिले का नाम है लाहुल स्पीति और जिला इस प्रकार से है। मैं थोड़ा जिले का ही मैप बना रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। इधर जे एन के है और ये है हिमाचल प्रदेश एच पी। यही है लाहौल स्पीति जिला। चूँकि एक बार प्रश्न देखने के बाद मुझे भी लगा कि इस प्रकार के प्रश्नों को भी तैयार किया जा सक किया जाना चाहिए। अब जो चंद्रभागा नदियां हैं वो आपस में मिलकर के बनाती हैं चेनाब नदी। बेसिकली जो चंद्र ग्लेशियर है वो यहाँ पर है, इसका नाम है चंद्र ग्लेशियर हिमानी, जिससे बनी है चंद्रा नदी। ये ऐसे मूव करती हुई ये है चंद्रा नदी, और इधर हॉरिजॉन्टल हो जाता है भागा ग्लेशियर, भागा हिमानी, और इससे जो नदी निकलती है उसका नाम है भागा नदी। और ये दोनों जा करके मिल जाती हैं। इधर वाले को कहते हैं स्फीति क्षेत्र और इधर वाले को कहते हैं लाहुल क्षेत्र। यानी इस डिवीजन को अगर हम देखें, इस रीजन से ऐसे ये स्फीति होता है और इधर आ जाता है लाहुल क्षेत्र। कुछ जो भागा का ग्लेशियर है वो स्पीति क्षेत्र में भी आता है। और यहाँ जहाँ से ज्वाइंट होती हैं, यानी इसका कलर हम ले लेते हैं रेड, पिंक, ये तो यहाँ से नदी हो जाती है चेनाब। अब ये मैं स्पष्ट तौर पे बता दूं आपको, इस प्रकार के प्रश्न तो यूपीएससी के बहुत बेहतर परीक्षार्थी या वे परीक्षार्थी जिनका ऑप्शनल भी भूगोल होगा उनके लिए कठिन है बना पाना। हाँ, जब ऑप्शनल पीटी में हुआ करता था यूपीएससी के, तब की बात अलग थी। हालांकि बीपीएससी में कभी भी पीटी में ऑप्शनल रहा नहीं, तो तब की बात अलग थी कि विद्यार्थी बहुत डिटेल में पढ़ते थे। अब ऐसा प्रश्न आता भी नहीं और ऑप्शनल में भी इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है नहीं।
इसलिए ऑप्शनल के परीक्षार्थी हों या फिर यूपीएससी के पीटी देने वाले हों, उनके लिए भी इस प्रकार के प्रश्नों को बना पाना काफ़ी कठिन है कि लाहौल स्पीति एक जिला है और लाहौल इसका वेस्टर्न पार्ट है, सेंट्रल पार्ट है और ईस्टर्न पार्ट को बोलते हैं स्पीति। तो जो मेनली चंद्र और, और हिमा ये भाग भागा ग्लेशियर्स हैं, उनका लोकेशन ऑलमोस्ट चंद्र का तो पूरा ही, भागा का भी सेवेंटी परसेंट जो लोकेशन है ग्लेशियर का वो है लाहौल में। लेकिन नदी तो हिमानी के बाद बनेगी ना, इसलिए आप लाहौल क्षेत्र में ही दोनों नदियों का प्रवाह क्षेत्र पाएंगे और ये यहाँ से चेनाब में परिवर्तित हो जाती है हिमाचल प्रदेश में और फिर जाकर के आगे बढ़ती है। और इसी जिले से जस्ट आगे बढ़ने पर बगलिहार, सलाल और दुलहस्ती परियोजनाएं हैं। तीन परियोजनाएं हैं। थोड़ा सा मैं अक्सर इसलिए बता देता हूं कि जब भी आप किसी चीज़ को प्रिपेयर कर रहे हो तो एक तो पर्यटन की विधि को अपनाया करिए, दूसरा साथ साथ उसकी प्रासंगिकता या उपयोग को सोचिए कि आखिर इस चीज़ को हम क्यों पढ़ें। तो बगलिहार हो गया, दुलहस्ती हो गया, या जो सलाल परियोजना है, इन परियोजनाओं से दिल्ली तक को, हरियाणा तक को, पंजाब के कई क्षेत्रों को विद्युत की सप्लाई की जाती है। और दिल्ली को थर्टी से फोर्टी परसेंट सप्लाई, एक तो नाथपा झाकड़ी है, वो भी हिमाचल प्रदेश का ही है, और दूसरा बगलिहार और सलाल से। दिल्ली जो केंद्र शासित प्रदेश भी है और साथ में भारत की राजधानी भी है, तो आप समझ सकते हैं कितने ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं ये। तो इसका उत्तर होगा लाहौल। अधिकांश कई विद्यार्थियों ने उस समय भी क्वेश्चन किया था, तो उनका सर था कि सर घाटी का जिले का नाम तो लाहौल स्पीति है, लेकिन ध्यान रखिए क्वेश्चन बड़ा समझदारी से पूछा गया, हो सकता है बनाने वालों ने इतना ना सोचा हो। यहाँ पर क्षेत्र लिखा हुआ है, जिला नहीं। अगर इस प्रश्न में लिख दिया जाए किस जिले में है तो इसका उत्तर हो जाएगा ई। मेरी बात को समझ पा रहे होंगे आप। अगर यहां पर लिखा जाए कि चंद्रभागा नदियों का प्रवाह किस जिले में है, तो लाहौल और स्पीति अलग अलग जिले नहीं हैं, वो एक ही जिला है, तब इसका उत्तर हो जाता ई। लेकिन चूंकि वहां रीजन दिया हुआ है, क्षेत्र दिया हुआ है, तो एक जिले में कई रीजन हो सकते हैं और बेसिकली दो रीजन्स को मिला करके, संभाग को मिला करके लाहौल स्पीति जिला बनता है। तो अगर रीजन पूछा जा रहा है तो यहां पर इसका उत्तर हो जाएगा लाहौल, सी। ठीक है, तो उम्मीद कर रहे हैं डिटेल में आपको समझा दिया गया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। चंबल नदी पर राणा प्रताप सागर जल विद्युत परियोजना, ये तो अगर थोड़ा सा भी आप जिसको कॉमन सेंस कहते हैं, बिहार के लोगों में पर्याप्त होता भी है, तनाव में अलग बात है मिस कर जाएं। राणा प्रताप सागर जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? चंबल नदी बेसिकली निकलती है मध्य प्रदेश के मऊ जिले से, मऊ क्षेत्र से, जनापाव पहाड़ी से, परंतु उसके पश्चात वो राजस्थान में जाती है, राजस्थान से होती हुई फिर उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और इटावा के पास वो गंगा नदी में, सॉरी यमुना नदी में मिल जाती है, इटावा के पास। अब चंबल की ये कहानी यहाँ पर होगी, इसलिए वो तीनों राज्यों में रेवाइन का निर्माण करती है। लेकिन रेवाइन मतलब बीहड़, उत्खात भूमि, बैडलैंड टोपोग्राफी।
लेकिन अगर आप चंबल के विशेषताओं को देखेंगे तो उस पर मतलब जो प्रायद्वीपीय नदी है उस पर तीन जल विद्युत की और सिंचाई की परियोजनाएं बनाई गई हैं, अर्थात उपयोग के दृष्टिकोण से मध्य भारत की एक बहुत शानदार या प्रमुख नदी में नदियों में एक है चंबल। इस पर तीन परियोजनाएं हैं, राणा प्रताप सागर, महात्मा गांधी सागर और जवाहरलाल नेहरू सागर या जवाहर सागर। ठीक है, तो ओबियसली राणा प्रताप सागर तो राजस्थान वाले में ही बनना चाहिए जनरली। तो गेस आपका कहाँ जाना चाहिए? राजस्थान। अब जब भी आप किसी चीज़ को तैयार कर रहे हैं तो केवल विद्यार्थियों को मैंने देखा है ट्रिक वाइज, आज से 15-20 साल पहले, 25 साल पहले ऐसा प्रश्न आता था, इसका उद्गम कहाँ है, मुहाना कहाँ है, या ये नदी किस जगह पे उस नदी से मिलती है। अब ऐसे प्रश्न नहीं आ रहे। आपको ये भी जानना होगा कोई परियोजना बना है तो किस जिले में बना है, वहाँ पर कितने मेगावाट का हाइडल पावर प्रोजेक्ट बना है, या उससे और क्या-क्या लाभ मिलता है। जैसे यूपीएससी में 2000 में या 2001 में प्रश्न पूछा गया है कि भारत का कौन सा जलविद्युत परियोजना हाइडल पावर प्रोजेक्ट जहां पर ताप विद्युत के अंतर्गत कोयला, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस का भी प्रयोग होता है। ये बिहार से अलग हुए झारखंड में जो धनबाद के पास दामोदर घाटी निगम है, जहाँ पे मैथन डैम है, इसके लिए मैथन डैम बराकर नदी पे है, वो दामोदर की सहायिका है और बिहार मतलब झारखंड और पश्चिम बंगाल के सीमा पर है मैथन डैम। उसी मैथन डैम का पूरा जो परियोजना है उसमें हाइडल पावर प्रोजेक्ट के साथ साथ थर्मल पावर प्रोजेक्ट भी है, जो धनबाद के कोयले से और साथ में एक टरबाइन ऐसा है जिसमें एनर्जी को तेजी से बढ़ाने के लिए पेट्रोल और प्राकृतिक गैस का प्रयोग भी किया जाता है। यूपीएससी में ऐसा प्रश्न आ चुका है। हालांकि बीपीएससी के इस पीटी के प्रश्नों को देखने के बाद ऐसा लगता है कि क्वेश्चन काफ़ी डेप्थ में आ रहे हैं, खासकर भूगोल का तो मैंने बिल्कुल ऐसा देखा, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब भी प्रश्न हल्का आए तो समझिए कंपटीशन बहुत बुरी तरह से प्रभावित होने वाला है, क्योंकि उसमें कम पढ़ने वाले विद्यार्थी भी उन प्रश्नों को बना देते हैं। लेकिन जब क्वेश्चन टफ आए तो उन विद्यार्थियों के लिए सुनहरा अवसर होता है जो बेहतर पढ़ते हैं, निरंतर पढ़ते हैं, गुणवत्ता और प्रतिबद्धता के साथ, मतलब लगे रहते हैं। तो वैसे उनका नॉलेज या उनकी जानकारी या उनका ज्ञान बहुत डीप रूटेड होगा। ऐसे विद्यार्थियों के लिए जब भी क्वेश्चन टफ आता है, मुझे लगता है कंपटीशन उनके लिए आसान हो जाता है। क्वेश्चन टफ आए तो आप घबराइए मत, खुश होइए, क्योंकि जो खासकर ऑब्जेक्टिव की तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं जो वैसे ही भर देते हैं, अच्छा निकला है तो हम भी भर देते हैं, जबकि मेंस का ना कोई उनके पास सेंस है ना ऑप्शनल की तैयारी है, बट पीटी में कई बार वो बीपीएससी के अच्छे मेंस देने वाले परीक्षार्थियों का जगह ले लेते हैं। क्वेश्चन टफ आए तो खुश होइए। एनीवे, तो चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर।
उन्नीसवां प्रश्न, भरमौर जनजाति क्षेत्र किस प्रांत में स्थित है? अगेन देखिए, इसके पहले तक जो मैंने ट्रेंड देखा था वो ये देखा था कि जनरली जो जनजाति पूछे जाते थे वो पठारी क्षेत्र के, अर्थात मेनली झारखंड के किसी जनजाति का, उनके भाषा का, या ज़्यादा से ज़्यादा छत्तीसगढ़ आदि तक और बिहार। इस बार देखिए बहुत ज़्यादा मतलब पैन इंडिया होता जा रहा है। उत्तर इसका होगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में भरमौर जनजाति पाई जाती है, हालांकि अति सीमित रूप से उत्तराखंड में भी पाई जाती है, बहुत सीमित रूप से। अधिकांश का तो पलायन हो गया पूरी तरह से, तो आप कह सकते हैं केवल ही हिमाचल प्रदेश में है। इसमें डाउट क्रिएट करने की कोई आवश्यकता भी नहीं है। बेसिकली हिमाचल प्रदेश का जो चंबा जिला है, जो प्राचीन मंदिर शैली, चंबा जिला, वहाँ पे जो शासक थे, प्राचीन मंदिर शैली खासकर लकड़ी और पत्थर, और आप बड़े घोर आश्चर्य में रहेंगे, दाल का प्रयोग वहाँ पर गारे के रूप में हुआ है। हालांकि दाल का प्रयोग जो लखनऊ में इमामबाड़ा बना है दाल का, वहाँ उसमें भी हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो हुआ है वो मध्यकाल में हुआ है। और चंबा के कई ऐसे मंदिर हैं जो प्राचीन काल के हैं, मतलब मध्यकाल से काफ़ी पहले के, 600, 700, 800 साल पहले के हैं, उनमें गारे के प्रयोग में दालों का प्रयोग हुआ है, लकड़ी, पत्थर, थोड़ा सा गारा और साथ में दाल। आज भी सबसे अच्छी बात क्या है, जस्ट लाइक वो इतने फ्लेक्सिबल होते हैं कि भूकंप भी आता है तो उनमें क्रैक्स यानी दरारें नहीं आती। इस मंदिर शैली के लिए चंबा फेमस है। जब भी आप भारत का कला और संस्कृति प्रिपेयर कीजिए, इन परिप्रेक्ष्यों पर भी विशेष ध्यान दीजिए, इंटरेस्ट ले आइए, तब क्वेश्चन अपने आप बनने लगेगा। तो जो चंबा जिला है वहाँ का, वहीं पर भारमौर जनजाति है, और ये भारमौर जनजाति हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में एक तो छोटा सा ही आंदोलन चला था कि बाहर वाले के प्रवेश को रोकना है। जैसे कई बार मैं वहाँ पर्सनली भी गया हूँ, तो गांव वालों से पहले इंटरेक्शन बड़ा आसान होता था, बट अब जाने के बाद जैसे उन्होंने एक एरिया, हिंसक नहीं है वो, नागालैंड और मिजोरम या अन्य जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं उनकी तरह वो हिंसक नहीं है, लेकिन जब गांव के लोगों से आप बात करते हैं तो तुरंत वहाँ दो तीन लोग चले आते हैं ये सोच करके कि हो सकता है ये ब्लफर हो, फ्रॉड हो, या इनका अतिक्रमण यहाँ हो सकता है, ये भूमि को लेकर के कुछ दिमाग लगाना शुरू करेंगे। तो वहाँ पे एक चला कि बाहर वाले को रोका जाए, और दूसरा वहाँ के प्राचीन मंदिरों को विरासत के तौर पे बिना किसी की हेल्प के स्थानीय लोग उस संदर्भ में काफ़ी कार्य करते हैं। कई मोहल्लों, मोहल्ला तो नहीं होता वहाँ, तो दस दस पाँच पाँच घरों का गांव होता है, वो लोग आपस में मिल करके एक दिन डोनेट करते हैं कि इस मंदिर की परिसर का, रास्ते का हम सफाई करेंगे। बहुत शानदार कदम है। उन जनजातियों से, स्थानीय लोगों से भारतवर्ष के लोगों को सीखने की आवश्यकता है, बिहार के लोगों को और भी ज़्यादा आवश्यकता है।
एनीवे, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, बीसवें प्रश्न की ओर। जो बीसवां प्रश्न है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, ये बहुत ईजीएस्ट है और बीपीएससी की इस परीक्षा से ये लगा कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो जैसे इस प्रकार का प्रश्न कभी भी आए तो परीक्षार्थियों आप समझ जाइए कंपटीशन बहुत टफ होने वाला है, क्योंकि एसएससी या बहुत रेलवे वेलवे का परीक्षा देने वाले परीक्षार्थी भी ये बढ़िया जानते हैं कि ये जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ है। हाँ, इसको इस प्रकार से पूछा जाता ये भारत का कैवा महत्वपूर्ण बंदरगाह है जो लिस्ट में शामिल किया गया, तो थोड़ा कंपटीशन जरूर टफ होता। परंतु जब क्वेश्चन टफ आए तो कंपटीशन ईजी, और क्वेश्चन ईजी आए तो कंपटीशन टफ, क्योंकि उसमें वो लोग भी शामिल हो जाते हैं जो ओवरऑल बहुत डीप रूटेड स्टडी नहीं करते पीसीएस के अकॉर्डिंगली। तो ये तो सबको पता है, महाराष्ट्र इसका आंसर होगा। ये बेसिकली तेरहवां बंदरगाह है। भारतवर्ष में पहले बारह बंदरगाह थे जो मुख्य बंदरगाह या बड़े बंदरगाहों के तौर पे शामिल थे। तेरहवां बंदरगाह जो अत्याधुनिक था, बारहवें के तौर पे तमिलनाडु का एन्नौर बंदरगाह था। एन्नौर को विशेष तौर पे रासायनिक उत्पादों के आयात और निर्यात के लिए बनाया गया था। एन्नौर तमिलनाडु में है। और जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह था, इसका तकनीकी नाम या इसका पहले जो नाम रखा गया था वो था नेवाशोवा, नेवाशोवा बंदरगाह। ये भारत का सबसे अत्याधुनिक बंदरगाह है, अर्थात जो लोड अपलोड होता है, ऑनलोड अपलोड, यानी माल उतारने की, माल चढ़ाने की जो व्यवस्थाएं हैं वो मैनुअल ना होकर के कंप्यूटराइज सिस्टम में सबसे ज़्यादा अत्याधुनिक सिस्टम इसी जवाहरलाल नेहरू या नेवाशोवा बंदरगाह पर है। ये मुंबई के निकट है। तो ये भारत के मूल और बड़े बंदरगाहों में तेरहवां बंदरगाह है और भारत का सबसे अत्याधुनिक बंदरगाह है। तो यही बीपीएससी की छियासठवीं बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा का जो दूसरी बार परीक्षा हुई थी उसके यही दस प्रश्न थे। उन दसों प्रश्नों को सोर्स के साथ डिटेल में मैंने एक्सप्लेन कर दिया और अब शायद प्रश्न समाप्त होगा। यस, तो चलते हैं हम लोग और मिलते हैं फिर, मतलब इस वीडियो को ही समाप्त करते हैं। मिलते हैं तीसरे पार्ट में। तीसरे पार्ट में कुल बारह प्रश्न हैं। उन बारह प्रश्नों को फिर मैं स्रोत के साथ थोड़ा डिटेल में डिस्कस करूंगा। और आप प्रयास यही कीजिए, नाइन्टी परसेंट परीक्षार्थी जो पटना में भी कई बार मैं क्लास लेने गया हूँ तो वहाँ मिलते थे, दिल्ली में तो खैर पूरा ह्यूजेस्ट अमाउंट में मिलते हैं सब, कि सर क्वेश्चन का आंसर ज़रा बता दीजिए। देखिए, प्रश्न का आंसर आपको कहीं भी मिल जाएगा। जो तो कुछ तकनीकी त्रुटियाँ थीं, असहमति था, उसके साथ मैंने आपको कम्युनिकेट किया, लेकिन केवल प्रश्न का उत्तर मत जानिए, प्रश्न के स्रोत तक अपने पहुंच को सुनिश्चित कीजिए, तभी आपका चयन आराम से सुनिश्चित हो पाएगा। क्योंकि बीपीएससी की परीक्षा में जो सिलेबस भी है देखने में बड़ा ईजी लगता है, परंतु जब प्रश्न आता है तो अच्छे अच्छे के दांत खट्टे होते हैं। थोड़ा इसको गंभीरता से लीजिए। और सबसे अच्छी बात है, भारत में किसी भी पीसीएस की तुलना में अभी बिहार पीसीएस सबसे ज़्यादा ऑन टाइम एंड अपडेटेड चल रहा है। ईश्वर करे इस तथ्य को नज़र ना लगे, लेकिन क्योंकि अब राजस्थान पीसीएस को देखिए तीन चार साल हो गया, एमपी पीसीएस का भी वही हाल है।
झारखंड पीसीएस में तो खैर जो अप एंड डाउन्स हुआ ये सबको पता ही है। उत्तर प्रदेश पीसीएस भी बिहार की तरह ही चल रहा है। योगी जी भी इस मामले में काफ़ी सक्रिय हैं ताकि बच्चों को रोजगार, बेहतर रोजगार के साथ साथ उनकी आकांक्षाओं को भी पूरा किया जाए। लेकिन फिर मैं बता दूं, उत्तर प्रदेश पीसीएस की तुलना अगर हम बीपीएससी से करेंगे तो फिलहाल जो पाँच साल का कैलेंडर है उसमें बीपीएससी यूपी से भी ज़्यादा अपडेटेड है। तो बढ़िया से तैयारी कीजिए, गंभीरता से। गंभीर का मतलब गंभीर रहिए मत, हंसिए, खेलिए, लॉक्ड रहिए, डाउन मत रहिए और बढ़िया से तैयारी कीजिए, सफलता को सुनिश्चित कीजिए। ये दूसरा वीडियो आज हम समाप्त करते हैं और मिलते हैं हम लोग इसी छियासठवीं बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा के तीसरे वीडियो अर्थात पार्ट थ्री में। Thank you and all the best.